शारिरी ग्रूप से ठक जाने पर लोग अधिक इमानदार हो जाते हैं। यही कारण है कि देर रात बात चीत की दौरान लोग कई बातों को कबूल कर लेते हैं। एक स्टेडी के अनुसार लगवग 72% लोगों की दिमाग में क्रियेटिव थौट्स नहाते समय आते हैं। चोटी चोटी बात पर चीर चीडा जाने या नाराज को जाने वाले वैक्ती से सामना हो तो समझ जाए कि उसे आपके प्याल और साथ की ज़रूरत है। अकेला पन तब महसूस नहीं होता जब आप अकेले होते हो बलकि तब महसूस होता है जब कोई आपकी केर नहीं करता बात करते हैं अगर किसी को अपना बैग देते हैं तो सामने वाला वेफ्टी बिना कुछ सोचे ही आपका बैग अपने हाथ में ले लेता है पाँच ऐसे psychological facts जो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो जिन्दगी के हर कदम पर आपके काम आने वाले तो दोस्तों ये वीडियो must watch वीडियो है वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में psychological facts के बारे में बताया गया है कि आप क्या चीज ऐसी करें जिससे आपको positive response मिले अगर आप किसी के साथ कुछ deal कर रहे हैं या किसी के साथ आप engage हैं तो क्या psychology आप use करें जिससे सामने वाले पर उसका positive प्रभाव पड़े को दोस्तो psychology के अनुसार लोग आपको सिर्फ दो करणों से ही पसंद करते हैं पहला आप कितने काम्याब हो और दूसरा आप कितने सुंदर दिखते हो और वहीं पर दोस्तो एक सोद के अनुसार आपका हस्ताक्षर आपके आत्मिश्वास से पूरी तरह जुड़ा रहता है जितना बड़ा आपका हस्ताक्षर होगा आपका confidence उतना ही अधिक होता है तो दोस्तो क्या आप ऐसी psychology सीखना चाते हो जो आपके जीवन में हर एक कदम पर आपके काम आने वाली है जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ते जाओगे गारंटी है आपको होगे कि यह तो हमारे रियल लाइफ में होता है तो आईए जानते हैं दोस्तो आप सब भी बाजार तो जाता ही होंगे और वहां पर दुकान से सोपिंग भी करते होंगे तो आप दुकानदार से किसी भी चीज के रेट कैसे कम करा सकते हो आईए समझते हैं माल लीजिए कि आप एक कपड़े के दुकान में गए और वहां पर आपने एक जिंस देखी और वह जिंस है 5000 रुपे की अगर आप उस जिन्स के रेट कम कराना चाते हो तो दुकांदार से ये सब्द बोलिए दोस्त ये आपकी जिन्स है तो बहुत अच्छी मुझे ये जिन्स देखते ही पसंद आ गई थी पर इसका रेट तो 5000 रुपे है अगर इसका रेट 3000 रुपे होता तो मैं इसे पक्का खरीद लेता दोस्तो इससे क्या होगा कि दुकंदार साइकलोजिकल प्रभाव के करान आप से आत्मिक रूप से जुड़ जाएगा और वो सोचेगा कि आपके पास 3000 रुपे ही होंगे और दोस्तो अगर दुकंदार को 3000 रुपे में जिन्स को बेच कर कुछ थोड़ा भी मुनाफ़ा होगा तो वो आपको उस जिन्स को 3000 रुपे में ही दे देगा दोस्तो कभी इस फैक्ट को ट्राई करके जरूर देखेगा फैक्ट नमबर टू दोस्तो आप किसी न किसी के साथ बहस या डिबेट तो जरूर करते होंगे और हो सकता है कि आप लास्ट में हार मान कर बैठ जाते होंगे वैसे अगर आप किसी ऐसे वाद विवाद को जीतना चाते हैं तो बहस के दोरान अपनी बातों को जल्दी जल्दी बोलना सीखे जैसे आप यूट्यूब पर वीडियो की प्लेबैक स्पीड को बढ़ाते हो वैसे ही आपको अपनी बातों की स्पीड बढ़ानी है इसका पहला फाइदा तो यह है कि सामने वाला गलते से भी आपकी स्पीड नहीं पगड़ पाया तो आपकी बातों का उल्टा जवाब दे पाना उसके लिए अस्टमबब हो जाएगा और इसका दूसरा फाइदा यह है कि अगर यह बैस कुछ लोगों के बीच हो रही है तो वहाँ पर मुझूद लोग आपकी तीवरवाणी से प्रभाविच हो जाएंगे और सबकॉंसियसली वो आपको कॉंफिडेंट समझ लेंगे और वैसे भी दोस्तों जो बन्दा अपनी बातों पर कॉंफिडेंट होता है असली विजयता तो वो ही होता है दोस्तों अगर आप एक स्टुडेंट हो तो इस बात पर विशेश ध्यान दीजेगा कि अगर एक्जाम में किसी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो तो उसकी स्टार्टिंग बिल्कुल दमदार तरीके से करें बीच में अगर आप थोड़ा बड़ा चड़ा भी देते हो इससे इतना फर्क नहीं पड़ेगा इस फैक्ट को मैट्स के क्वेश्चन में मत लगा देना नई तो नमबर जीरो हो जाएंगे ये फैक्ट काम करें का हिस्ट्री या फिर सोसल स्टडी जैसे सब्जेक्ट पर जिसमें आपको लोग क्वेश्चन लिखने होते हैं और एक बात और अगर आप कोई स्टीच दे रहे हो और अगर आपने स्टार्टिंग दमदार कर दी और एंड भी दमदार कर दिया तो आप स्टीच कॉम्पिटिशन जीच जाओगे क्यों दोस्तो है नहीं अमेजिंग कभी इस फैक्ट को ट्राई जरू कीजेगा फैक्ट नवर फॉर दोस्तो अगर आपका अपनी पतनी मम्मी पापा दोस्त या फिर भाई बैन किसी से भी आर्गुमेंट हो गया है मतलब कि विवाद जगड़ा बहस आप इसे कुछ भी कह सकते हो और उसमें आपका पॉइंट कमजोर है तो इस कंडिशन में आपके पास तीन ओप्शन है या तो आप बंदर बंद कर सुनते रहो या फिर सोरी सोरी बोलते रहो और एक तरीका और भी है जिससे आप सोरी बोले बगार जगड़े को खतम कर सकते हो वो आपको किसी ने नहीं बताया होगा और दोस्तों अगर ये आर्गुमेंट आपके पत्नी के साथ हो रहा है तो वो तीसरा तरीका ये है कि आप अपने पत्नी को बोलो यार आपने ये साड़ी आज कितने दिन बाद पैनी है ये तो बहुत ही गजब लग रही है बस जगड़ा खतम बाकि आप लोग समझदार हो यही तरीका दोस्तों के साथ भी चलता है जैसे किसी बात को लेकर आपका दोस्त आपको सुना रहा है तो उसे बोलो कियार आपने उस दिन उस आदमी के साथ क्या बैस की थी उसकी तो आपने बोलती ही बंद कर दी बस इतना सुनते ही वो सारे जगड़े भुला देगा बस आपका कहने का तरीका सही और प्रभावी होना चाहिए दोस्तों अगर आपके आर्गुमेंट मम्मे पापा भाई बैन पती या दोस्त इन में से किसी के साथ भी होती है तो एक बार इस फैक्ट को ट्राइ करके जरूर देखेगा दोस्तों इस साइकलोजिकल फैक्ट आपको सच में हैरान कर देगा जब हम किसी से हाथ जोड़ कर मिलते हैं तो इसका वेग्यानिक तर्क है कि जब सभी उंगलियों के सीर्स एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और उन पर दबाओ पड़ता है तो एक्यू प्रेशर के कारण उनका सीधा असर हमारे आखों, कानों और दिमाग पर होता है जिसके कारण हम सामने वाले को लंबे समय तक याद रख पाते हैं और दोस्तो साइकलोजी कहती है कि जितना ज़्यादा आप पहलिया सुलजाते हैं आपका दिमाग उतना ही तेज होता जाता है तो दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसी पहली लाए हैं जिसका आँसर आप कमेंट करके जरूर दें और पहली यह है कि एक लड़के ने पूछा कि मेरी मा की मा के पती कि लड़के की लड़की मेरी मा की कौन हुई और आपके ऑप्शन है ऑप्शन A बहन ऑप्शन B भान जी ऑप्शन C भती जी और ऑप्शन D पोती आप इसका अंसर कमेंट करके जरूब बताएं तो दोस्तो आज किस वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आप इस वीडियो का पार्ट उचाते हैं तो हमें कमेंट करके जरूब बताएं और ऐसी मज़दार वीडियो के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड गुडबाइ दोस्तों अमीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देख लिए होगी और वीडियो देखने के बाद इस साइकलोजिकल का गेम क्या है या साइकलोजिक क्या है इसके बारे में काफी कुछ आपको समझ में आ गिया होगा दोस्तों तो दोस्तों इसी तरह कि इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देजेगा, साथ में लगे हुए बेल आइकम को प्रेस कर दिए ताकि आने वाली हर इंटेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टैम में मिलती रहे दुकान वाले एक ही जैसे दिखने वाले दो प्रोडक्स का अलग अलग प्राइस बताते हैं और ज्यादा प्राइस का रीजन बताते हैं बढ़िया मेटिरियल, 80% लोग स्ट्रिक्ट में फस जाते हैं और 500 रुपई की चीज बारगनी के बाद भी 800 रुपई में खरीद लेते जो भी चीज आपको दुकान में पसंद आए उसका रेट डायक ना पूछ कर उसके साइड वाले चीज का रेट पूछें साइड वाले चीज में ज्यादा इंट्रेस्ट शो करें और जो चीज आपको असल में पसंद उससे देखते वे बिकार समू बनाएं ऐसे में आप जो लोग दूसरों को ज़्यादा एडवाइस देते हैं वा खुद बड़ी बड़ी प्राब्लम से जूज रहे होते हैं आपको लगता है कि आपको फोन वाइबरेट हो रहा है पर असल में वो हो नहीं रहा होता तो आप फैंटम वाइबरेशन सिंड्रॉम इमारी के शिकार हो चुके हैं पांच जी साइकोलोजिकल फैक्ट जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए नमबर एक अगर आप सिंगल हो तो आपको शादी शुदा लोग ज़्यादा खुश है ऐसा लगेगा लेकिन अगर आप रिलेशन्शिप में हो तो आपको सिंगल होगी ज़्यादा ख ग्यानी समझता है लेकिन असल में उतना ग्यानी नहीं होता है नमर चार रिसर्च कहते हैं कि हम खुद के ऊपर खर्च करने के अलावा दूसरी के ऊपर खर्च करने से ज़्यादा खुश होते हैं दुनिया में 90% लोग यहां सोचते कि काश काश समय कुछ पन के लिए पीछे चला जाता कि आप भी ऐसा है सोचते हैं कमेंट में ज़रूर बताना